SiddharthBachhav, इनका सवाल है कि क्या मंत्र सिद्ध हो सकते हैं? क्या मंत्रों के पीछे कोई विज्ञान है? एक जमाने में हमें मालूम नहीं था कि सजेशन के कैसे परिणाम होते हैं। उस जमाने में किसी ने एक मंत्र कहा और वो फायदा उसको मिल गया। अब ट्रायल एंड एरर मेथड के जरिए ही इंसान अनुभव से सीखता है। तो ये मंत्र मैंने कहा था, उसका मुझे फायदा मिला, ये मंत्र का मैंने जाप किया था, उसका मुझे फायदा मिला। इस ढंग से सभी धर्मों में मंत्र का बहुत महत्व बढ़ा। इसके लिए कोई भी धर्म अपवाद नहीं है। कहीं इसको मंत्र कहा जाता है, कहीं इसको प्रार्थना कहा जाता है, इतना ही फर्क है। और फिर धीरे-धीरे हमारी ये मान्यता उसमें से बढ़ते गई कि इन शब्दों के कारण ये परिणाम मिलता है, इन शब्दों में ये कोई सामर्थ्य है। अभी-अभी ये दो तीन शताब्दी में हर ज्ञान को साइंटिफिक मेथड के आधार पर जांचने की प्रक्रिया शुरू हुई। फिर मंत्रों को भी जांचने की शुरुआत हुई। सभी साइंटिस्ट धार्मिक होते हैं और सबसे पहले कोई भी साइंटिस्ट होगा तो अपनी आस्था को वो सिद्ध करना चाहेगा, वैज्ञानिक ठोस आधार पर उसको सिद्ध करना चाहेगा। तो फिर ये प्रार्थना के जरिए, मंत्रों के जरिए जो हमें फायदे मिलते हैं उसमें कितना तथ्य है, इसको खोजने की शुरुआत हुई। मेडिसिन का भी विकास हो रहा था। अब मेडिसिन के विकास में हमको प्लासिबो इफेक्ट का पता चल गया, यानी सजेशन के सामर्थ्य का पता चल गया। अब मेडिसिन किसे कहा जाता है? हम मेडिसिन में इतनी प्रगति क्यों कर पाए? यानी मेडिसिन के क्षेत्र में गए सौ सालों में हमने जितनी प्रगति की है, शायद इंसान के पूरे जीवन में इतनी प्रगति हमने नहीं की, उतनी केवल गए सौ सालों में हमने प्रगति की है। तो मेडिसिन के क्षेत्र में इतनी प्रगति हम क्यों कर पाए? क्योंकि सबसे पहले हम इस प्लासिबो इफेक्ट को समझ पाए, यानी केवल सजेशन के परिणाम हमको क्यों मिलते हैं, कैसे मिलते हैं, इसको समझ पाए। और फिर मेडिकल के यानी मेडिसिन के संशोधन में इसका हम उपयोग करने लग गए। अब प्लासिबो इफेक्ट कैसे जांचते हैं?
दो तज्ञ इक्वल डॉक्टर, हम ए और बी नाम उनको देंगे। दवाई दी जाती है ए डॉक्टर को, उसको कहा जाता है कि ये ए जो दवाई है ए डॉक्टर को जो दी गई है, ये दवाई के ये ये परिणाम मिलेंगे, नया संशोधन है, नई दवाई है, आपको एडमिनिस्टर करना है। वो डॉक्टर, उसको भी पता नहीं रहता है कि ये दवाई सच है झूठ है, वो तो सच ही मानता है उसको, क्योंकि वो सच ही कहा जाता है। और ए डॉक्टर सब लोगों को ये दवाई एडमिनिस्टर करता है, हर एक पेशेंट को समझाता है कि ये दवाई लेने के बाद में आपको ये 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 फायदे मिलने वाले हैं। फिर उन पेशेंट्स का डाटा इकट्ठा किया जाता है, कितने लोगों को फायदा मिला, कैसा फायदा मिला, क्या फायदा मिला। सेम बी डॉक्टर वही दवाई सौ लोगों को देता है, वही लक्षण कहता है कि ये फायदे आपको मिलेंगे, वो उसका डाटा रखता है। ऐसा बार बार रिपीट किया जाता है। अब इसमें फैक्ट ऐसी होती है जो केवल जांचने वाला साइंटिस्ट जब उसको मालूम होता है कि मैंने जो ए डॉक्टर को दवाई दी है वो दवाई है ही नहीं, वैसी ही दिखने वाली गोली है, लेकिन बी डॉक्टर के जरिए जिनको दवाइयां दी गई है वो सही में दवाई है। तो ए के रिजल्ट्स क्या है, ए को भी रिजल्ट्स मिलते हैं, क्योंकि इतना बड़ा डॉक्टर है, जिस डॉक्टर पर लोगों की श्रद्धा है, उसके जरिए सब लोग वो बीमारी ठीक करने के लिए दवाई ले रहे हैं। फिर ये नया संशोधन है, नया रैपिंग है, नई दवाई दिख रही है, रेगुलरली वो ले रहा है, तो उसके साथ में सजेशन भी ले रहा है, उसके कुछ फायदे मिलते हैं। फिर ए डॉक्टर ने जितने पेशेंट्स को दवाइयां दी थी उनको कितने परसेंटेज लोगों को फायदा मिला, बी ने डॉक्टर ने जिनको दवाइयां दी थी उन कितने परसेंटेज का फायदा मिला, ये जांचा जाता है। ए में जितने लोगों को फायदा मिला वो सब प्लासिबो इफेक्ट है, सजेशन के फायदे हैं, उसमें दवाई कुछ है ही नहीं, दिखती दवाई जैसी है। लेकिन बी को जिनको फायदा मिला वो सबको फायदा नहीं मिला है, ऐसा नहीं है। हो सकता है कि 90% लोगों को फायदा मिला, 95% लोगों को फायदा मिला, यानी 100% फायदा मिलेगा ऐसा नहीं है, लेकिन साइजेबल है कि 95%, 90% लोगों को फायदा मिल रहा है। और ये प्लासिबो इफेक्ट जहां पर दवाई नहीं है वहां पर 30% फायदा मिल रहा है, तो फिर कहा जाता है कि ये दवाई कर कर सिद्ध होती है, क्योंकि ये 95% लोगों को फायदा मिलता है। It is very above than placebo effect, यानी सजेशन से बहुत ज्यादा फायदा इसके द्वारा मिल रहा है।
तो ये मंत्र के जो फायदे होते हैं वो प्लासिबो इफेक्ट जैसे होते हैं कि हम मंत्र बोल रहे हैं, ये बोलने के कारण मुझे फायदा मिला है, ये मेरी श्रद्धा है, ये मेरी मान्यता है, ये मेरी धार्मिक मान्यता है, ये संस्कार है, इसलिए मैं मंत्र बोलूंगा तो बीमारियों के बारे में कुछ फायदा मिलेगा, कुछ और चीजों के बारे में फायदा मिलेगा जो मानसिक दृष्टि से मुझे मिल सकता है। यहां तक ये मंत्र सीमित है। इन शॉर्ट, इन मंत्रों का कोई फायदा नहीं होता है। जो सजेशन हम अपने आप को देते हैं उसका ये फायदा मिलता है। यानी कोई भी शब्द में मंत्र सामर्थ्य नहीं होता है। मैं बहुत जिम्मेदारी के साथ में और आह्वान देने और लेने के तैयारी के साथ में कह रहा हूं। आप चाहे बड़े से बड़ा कोई मंत्र बोले और जय धर्मेंद्र जय हेमा मालिनी नाम का कोई मंत्र रटे और उतनी ही श्रद्धा अगर आपकी इस मंत्र पर है तो आपको उतना ही फायदा मिलेगा। और शायद इसमें से आपको जवाब मिल जाएगा कि दक्षिण में, साउथ में ये जो हमारे स्टार्स जो होते हैं, एक्टर्स जो होते हैं, उनके मंदिर कैसे बनते हैं। अमिताभ बच्चन का मंदिर है, रजनीकांत का मंदिर है, हेमा मालिनी का मंदिर है, श्रीदेवी का मंदिर है, खुशबू का भी मंदिर है, कई एक्टर्स का मंदिर है और वहां उनके भक्त भी जाते हैं नियमित। और उनको ये देवियां जो जिंदा देवियां, हेमा मालिनी जिंदा है, अमिताभ बच्चन जिंदा है, रजनीकांत जिंदा है, खुशबू भी जिंदा है, ये देवियां और भगवान उनको क्या-क्या फायदे देते हैं, इसका भी जवाब आपको इसमें से मिल जाएगा। तो ये मंत्र में कोई भी प्रकार का सामर्थ्य नहीं होता है। मंत्र के साथ में जो सजेशन हम लेते हैं उसका फायदा हो सकता है, होता है। फिर मंत्र का ये आगे का आवरण आगे रखने की क्या आवश्यकता है? डायरेक्टली हम भगवान की प्रार्थना करते हैं, अपने आप को पॉजिटिव सजेशन देते हैं, उसका हमको फायदा मिलता है। ये साइंटिफिक जानकारी रखना ज्यादा अच्छी है। और फिर वहां भगवान की भी आवश्यकता नहीं है, प्रार्थना की केवल आवश्यकता है। जैसे गांधी की सर्वधर्म प्रार्थना थी, सर्वधर्म की प्रार्थना चलती थी, वहां कोई एक भगवान नहीं था, लेकिन भगवान का नाम तो लेते थे वो। ऐसा भी हो सकता है, विवेकानंद जैसा हो सकता है। तो आप डायरेक्टली सजेशन के फायदे क्यों नहीं लेते हो?
वो साइंस हो गया, उसमें कोई अंधविश्वास के लिए स्कोप नहीं है। उसकी मर्यादा भी हमारे समझ में आती है, किस मर्यादा तक सजेशन के हमको फायदे मिल सकते हैं, किस मर्यादा तक हमें मिल नहीं सकते हैं, ये भी एहसास हमें निर्माण होता है। और इसलिए गलतियां होना और नुकसान होना, इससे हम अपने आप को बचा भी सकते हैं। तो इन शॉर्ट, मंत्रों में कोई भी, मंत्रों के शब्दों में और मंत्रों में कोई भी, कोई भी सामर्थ्य नहीं होता है। मंत्र सिद्ध करने जैसी कोई बात नहीं होती है।